सनिवार के दिन करे एक छोटा सा टोटका आपकी हर समस्या से मिलेगी मुक्ति जैसे कर्श से मिलेगा छुटकारा नजर दोस्त से मुक्ति मिलेगी बिजनेस में हो रएग घाटा उससे भी आपको बिद्धी होगी अगर आप पर्षाणियों से फ़से हैं इससे भी मुक्ती मिल सकती है तो आई ये जान लेते हैं ये टोटका क्या है जो हमारे सारे पर्षाणियों को दूर कर सकता है नमस्कार दोस्तों, गैल निर्सन चैनल में आप सबों का सुआगत है दोस्तों जादतर खाने में राई का इस्तेमाल होता है क्योंकि ये जाईका बढ़ाने का काम करती है राई सिहत के लिए भी बहुत अच्छी जरूरी होती है हाला कि आप जानते हैं कि ये रसोई में बनने वाले खाने में इस्तेमाल की जाने वाले राई आपको कई परिसानियों से चुटकारा दिला सकती है जी हाँ आज हम आपको बताने जा रहे हैं राई के कुछ टोटके जो आपके घर में सुक सांती के साथ साथ सम्रिद्धी भी बढ़ा सकती है तो आईए जान लेते हैं अगर आप कर्ज से चुटकारा पाना चाते हैं कर्ज की समस्या को दूर करने के लिए सुकल पक्ष से पहले सनिबार की रात आप किसी चौड़ाय पर दोनों हाथ में राई ले और दाएं हाथ की राई को बाएं तरफ और बाएं हाथ की राई को दाईं तरफ फेक दे का दो मुखी दीपक जला दे और बिना मुड़े सिधे घर आ जाए इससे आपको कर्ज से छुटकाडा मिल जाएगा अगर आप नजर दोस से परिसान हैं अगर आपके घर में कोई गंभिर बिमारी से पिरित है तो आप आम की लकड़ी की आग जलाए इसके बाद साथ राई के दाने साथ लाल मिर्च साथ ही नमक की डली को बाए हाँच से पिरित के उपर से साथ बाल वार ले और इनको आग में डाल दे जी हाँ क्यूंकि ऐसा करने से बुरी नजर का दोस्त जल्दी खटम हो जाएगा अगर आपको बिजनेस में होड़ा है घाटा अगर आपको बिज साबू धनिया ब्यापार इस्तल या फिर दुकान में किसी जगह पर रग दे ऐसा करने से मन पड़ा ब्यापार चलने लगेगा साथ ही दुकान पर ग्रहाँगों की संख्या में बिद्धी होने लगेगी अगर आप परेसानियों की जाल से छुटकारा पाना चाहते हैं कि घरे में पानी भरे उसमें कुछ राई के पत्ते डाल दे उसके बाद सनिवार के दिन उस जल से इसनान करें ऐसा करने से आपका बुरा समय खत्म हो जाएगा साथ ही दर्द्रता रोग भी खत्म होगा अगर आपका इन सब में से कोई भी परेसानी आपका पीछा नहीं शो कि बोजया हुँ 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 हुँ